Hi Friends, कैसे हैं आप लोग? Hope you all are doing great. आज हम लोग बात करने जा रहे हैं bajajpulsarns160 की, जो अभी हाल ही में अपडेट्स के साथ आई है। थोड़ा सा प्राइस इंक्रीज हुआ है, लेकिन वो डिसेंट है क्योंकि अपने कंपटीशन में वो पिछड़ती जा रही थी और ये अपडेट देना बजाज के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया था। एंड, uh, इसका अगर स्ट्रेट कंपटीशन देखें तो 150, 160 सेगमेंट पूरा भरा पड़ा है। खुद बजाज के पास ही इसके कई सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। अगर इसने डिस्प्लेसमेंट की हम बात करें, बजाज का, काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिवली खेलता है अपने बाइक सेगमेंट में और हर 10 सीसी 125 भी है इनके पास, 150 भी है, 160 भी है, 200 भी है, 250 भी है, तो सब इसी के आसपास इनके मिल जाते हैं। तो काफ़ी अच्छा पोर्टफोलियो आपको बजाज का मिलता है। अगर इसके बाहर के हम कंपटीशन की बात करें तो आपको heroxtreme160 मिल जाती है, आपको SP 160 मिल जाती है। तो ये सारे काफ़ी अच्छे ऑप्शंस बाहर भी मिल जाते हैं बजाज के अलावा। अगर आप देखना चाहते हो टीवीएस में पूरा अपाचे का एक रेंज आता है, तो वो पूरी चीज़ें आपके पास है। लेकिन आज हम बात करने जा रहे हैं NS 160 के लिए क्या अपडेट्स इसमें आए हैं, क्या इंपॉर्टेंस इस गाड़ी की है बजाज के लिए, इस पे हम बात करेंगे। चलिए अपना वीडियो शुरू करते हैं। मेरा नाम Apoorva, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं Auto Passion India, और आज की वीडियो के लिए हम Special Thanks कहना चाहते हैं JPS Bajaj को, जो Lucknow में है। डिस्क्रिप्शन में पूरा इनका लिंक मिल जाएगा, कॉन्टैक्ट पर्सन का फ़ोन नंबर मिल जाएगा। सबसे पहले गाड़ी का फेस देखिए जो पूरी तरह चेंज हो गया है, फुल एलईडी हेडलैम्प सेटअप आ गया है। साइड में आपको एलईडी डीआरएल्स मिल जाते हैं, एलईडी में इसके इंडिकेटर्स मिल जाते हैं, upside, upside down suspension front में मिलता है, डुअल चैनल एबीएस के साथ ये आती है। आप देख सकते हो फ्रंट में आपको 300 mm का डिस्क ब्रेक दिया हुआ है और रेयर में आपको 240 mm का डिस्क ब्रेक दिया हुआ है। अच्छे से काम करती है, ब्रेकिंग अच्छी है। मैं गाड़ी को चला के आया हूँ, राइड रिव्यू भी इसके बाद आप देख पाओगे। तो जो भी न्यू व्यूअर्स हैं प्लीज़ subscribe कर लें, काफ़ी अच्छा कंटेंट इस गाड़ी के ऊपर आप देखने वाले हो। कुछ कंपैरिजन भी हम करेंगे, राइड रिव्यू भी करेंगे, बाकी हम पूरी डिटेल इस वाले वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं। पीछे आप देख लीजिए, पीछे फेंडर भी अच्छा लग रहा है, ऊपर से अपना जो हगर है, टायर हगर भी, ये भी अच्छा दिया हुआ है। अच्छी प्लास्टिक क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। एंड फ्रंट में और रेयर में दोनों में आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं। एमआरएफ के मेरे ख्याल से टायर दिए गए हैं इसमें, और टायर सेक्शन है 130 70 17 का रेयर में। और इसके एलॉय व्हील्स के जो डिज़ाइन है मेरे को अच्छा लगता है। सेम 125 सीसी में भी, NS 125 में भी आपको यही एलॉय का पूरा डिज़ाइन मिलता है। तो ये काफ़ी ज़्यादा हिट इनका एक डिज़ाइन लैंग्वेज है। एंड यहाँ पे मैं आपको टायर साइज़ दिखाना चाहता हूँ, 180 17 का है।
बाकी ऑयल कूल्ड इसमें इंजन मिल जाता है, फोर बॉल्स का इंजन है एंड वन सिक्सटी सी सी का डिस्प्लेसमेंट है एग्जैक्टली एंड 17.2 पी एस की पावर है एंड 14.3 न्यूटन मीटर के आसपास का ये टॉर्क प्रोड्यूस करती है। साइड स्टैंड मेन स्टैंड दोनों है, सिक्स गियर शिफ्ट के साथ ये आती है, one down and five up, chain driven है ये। बाकी पीछे मोनोशॉक गैस चार्ज सस्पेंशन मिल जाते हैं जो अच्छे लग रहे हैं। रेड कलर में मोनोशॉक सस्पेंशन अच्छा लग रहा है। स्प्लिट सीट मिल जाती है, साइड में यहाँ मैश का काम मिल जाता है। जो ओवरऑल एन एस की पूरी डिज़ाइन लैंग्वेज है वो एग्जैक्टली सेम रहती है। आप चाहे इनका 200 उठा लें, 125 उठा लें, चाहे 160 आपके सामने खड़ी है, ये ऑलमोस्ट आपको दिखने में बहुत ही आइडेंटिकल बाइक्स लगती हैं, लेकिन सिर्फ इनका हार्ट बदल दिया जाता है। बाकी वो छो, छोटे मोटे जो ट्वीक्स हैं, थोड़ा सा कलर में चेंजेस कर दिए, स्टिकरिंग में चेंजेस कर दिए। जैसे यहाँ हम देख सकते हैं आज हमारे साथ ग्रे कलर है, यहाँ पे ब्लू का काम है, ब्लैक का काम है, डार्क ग्रे का काम है, लाइट ग्रे का काम है। पीछे स्प्लिट में ग्रैब हैंडल मिल जाता है, मेटल फिनिश, ये भी बिल्कुल सेम फिनिश मिलती है तीनों ही बाइक्स में। पीछे की टेल भी देख लीजिए, एग्जैक्टली सेम मिल जाती है। टायर साइज थोड़े से चौड़े हो जाते हैं, थोड़े से लुक्स थोड़े हैवी कर देते हैं। फ्रंट में इसमें यूएसडी दे दिया, उसमें नॉर्मल आपको 125 में नॉर्मल टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं। पीछे का टेल एग्जैक्टली सेम आपको मिल जाता है, अच्छे से ग्लो करता है। बहुत लोगों को ये चीज़ पसंद है, बहुत लोग इस चीज़ के लिए इस गाड़ी को परचेज़ करते हैं। जो पीछे से लुक ये देती है रात में बहुत ज़्यादा अच्छा देता है। फुल ऑल ब्लैक इसका इंजन आपको मिल जाता है, फ्यूल इंजेक्टेड इंजन है, ट्वेल्व लीटर्स का फ्यूल टैंक है, ई ट्वेंटी कंप्लाइंट है। एंड यहाँ पे आपको क्लिप ऑन हैंडल बार मिल जाता है जो अच्छा लग रहा है। बार एंड्स आपको यहाँ पे मेटल फिनिश मिलते हैं, यहाँ पे इंजन का किल स्विच है एंड यहाँ पे आपको किक स्टार्ट भी मिलता है, इलेक्ट्रिक स्टार्ट भी मिलता है। लाइट्स का ऑप्शन है यहाँ पे ऑन ऑफ करने का। यहाँ पे आपको इंडिकेटर है, हॉर्न है, फ्रंट में पास है, लो बीम हाइट बीम है। एंड यहाँ पे आपको बेसिक लॉक मिल जाता है, दो कीज़ मिल जाती हैं and full digital instrument cluster आप देख सकते हो। थोड़ा सा शेड कर दूँ, सनलाइट में है आज, हम डायरेक्ट आउटडोर में शूट कर रहे हैं एंड अच्छा लग रहा है। बाकी यहाँ पे आपको आरपीएम मीटर है ऊपर एंड ये मेरे ख्याल से ट्वेल्व थाउजेंड आरपीएम तक जा रहा है। और यहाँ पे आपको गियर इंडिकेटर दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको स्पीडोमीटर मिल जाएगा। बाकी आप यहाँ पे सारे ट्रिप्स देख सकते हो, एवरेज देख सकते हो, डिजिटल फ्यूल गेज देख सकते हो। फ्रंट में यहाँ पे आपको वाइजर मिल जाता है, ब्लैक फिनिश में टिंटेड ब्लैक है जो अच्छा लगता है, ये इसकी पहचान है। एंड बाकी तो सब कुछ मुझे अच्छा लग रहा है इस बाइक के बारे में। आप बताओ इस बाइक के बारे में आपको क्या सही लगता है। बाकी ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 170 mm की इसकी ग्राउंड क्लियरेंस है और सीट हाइट इसकी आपको 805 mm की मिलेगी। एंड प्राइसेस की अगर मैं बात करूं तो 1.47 lakh rupees ex showroom price आपको Lucknow में पड़ता है एंड ऑन रोड प्राइस आपको 1.79 लाख रुपीस का पड़ेगा।
तो ये भी प्राइस भी बिल्कुल सही है, पहले से ज़्यादा मेरे ख्याल से ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड रुपीज़ का इन्होंने जंप लिया है इस पर्टिकुलर मॉडल में, जो अपग्रेड के साथ ये दे रहे हैं। तो आप देख लो कि आपको टेन थाउजेंड रुपीज़ जस्टिफाई लगता है कि नहीं लगता है। अगर पुराने वाला मॉडल भी मिल रहा है तो मेरे ख्याल से कोई वो ख़राबी नहीं है। बहुत लोगों को पुराना वाला कंसोल ज़्यादा पसंद है इन कंपैरिजन टू ये नए वाले कंसोल से, क्योंकि जब मैंने इसको एन वन फिफ्टी में कवर किया था इस कंसोल को, बहुत लोगों ने इसको पसंद नहीं किया था। लोगों को पुराना एनालॉग और डिजिटल का ही कॉम्बिनेशन अच्छा लगता है। तो ये आपकी आपकी चॉइस है। अगर वो चॉइस अभी भी आपकी बरकरार है तो प्लीज़ अगर आप ऐसी गाड़ी देख रहे हो तो अभी जाके कांटेक्ट करिए अपने नियरेस्ट बजाज के शोरूम में, नहीं तो वो बाइक्स निकल जाएंगी, फिर यही फुल्ली डिजिटल कंसोल वाली बाइक्स ही अवेलेबल रहेंगी। बाकी आप बताओ आपको इस बाइक में क्या पसंद आया और क्या नहीं पसंद आया। मेरे लिए तो ये बाइक पहले भी मैं इसको रिव्यू कर चुका हूँ, उसका भी डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूँगा। जो भी मेरे पुराने व्यूअर्स होंगे चैनल के, उन सबने ये वीडियो ज़रूर देखे होंगे। एंड uh, लेकिन ये अपग्रेड के साथ मेरे को ठीक लग रही है, कोई बहुत ज़्यादा ऐसा मेजर अपडेट नहीं है, कोई बहुत सारी चीज़ें इन्होंने नहीं बदल के रख दी। दस हज़ार रुपये भी बढ़ गए बाइक में। अगर मेरे को पुराने वाला ही मिल रहा होता तो मैं डेफिनेटली पुराने वाला ले लेता, आ, नहीं तो फिर अगर जब वो नहीं मिलता तो डेफिनेटली मेरे को इसी पे जाना पड़ता। तो ये सारी चीज़ें इसके साथ लगी रहेंगी। एंड आप बताओ आपको कौन सी एन एस वन सिक्सटी पसंद है, पुरानी वाली पसंद है कि ये पसंद है। अब मैं इसका राइड करने जा रहा हूँ, अभी राइड करके आया हूँ इस लोकेशन पे। अब मैं फिर इसका एक राइड रिव्यू करने जा रहा हूँ। बाइक को काफ़ी हद तक मैं समझ चुका हूँ, काफ़ी स्मूथ ये चल रही थी। एंड बाकी बातें हम उस वाले वीडियो में करेंगे इसके लिए। बाकी कंपटीशन से अगर मैं बात करूँ तो ओवरऑल लुक एंड डिज़ाइन मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता था पहले भी। एन एस वन ट्वेंटी फाइव ले लो, वन सिक्सटी ले लो या टू हंड्रेड ले लो, तो अभी भी मेरे को इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आप अपने व्यूज़ ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा कोई अगर कंफ्यूजन हो या कोई गाड़ी आप परचेज़ करना चाहते हो Lucknow या Lucknow के आसपास से, तो नीचे दिए WhatsApp नंबर पे ज़रूर मेरे से बात करिए और अपनी क्वेरीज भी उस पर आप ड्रॉप कर सकते हो और मेल एड्रेस पे भी मुझसे आप कम्युनिकेट कर सकते हो। Auto Passion India के नाम से इंस्टाग्राम हैंडल है, उस पर भी आप ज़रूर मेरे से डायरेक्ट डीएम कर सकते हो इस बाइक से रिलेटेड कोई भी अगर आपके क्वेश्चंस रहते हैं, क्वेरीज रहती हैं तो। एंड आज की वीडियो के लिए Special Thanks मैं पहले भी कर चुका हूँ, फिर से करते हैं JPS Bajaj को, जिन्होंने हमें ये बाइक प्रोवाइड करी है हमारी लोकेशन पे और हमें टाइम दिया इसको शूट करने के लिए। थैंक यू एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। स्टे ट्यून्ड। बाइक चला रहे हैं तो हेलमेट ज़रूर पहनिए एंड फोर व्हीलर चला रहे हैं तो सीट बेल्ट ज़रूर लगाइए। नेक्स्ट वीडियो इसकी राइड का आने वाला है, तो प्लीज़ बने रहें साथ में।